शाउल एक धार्मिक पुरुष था एक फरीसी उसने सोचा कि कोई भी जो येशु में विश्वास करता था एक जूट को फैला रहा था उसे जेल में डाल दिया जाना चाहिए और यहां तक कि मार देना भी चाहिए शाउल दमिश्क में येशु के शिश्वास को पकड़ने के लिए जा रहा अचानक एक चमकीली जोती उस पर चमकी वो नीचे गिर पड़ा एक आवाज ने कहा शाउल तू मेरे साथ इतना निर्दई क्यूं है प्रभू तुम कौन हो शाउल ने पूछा आवाज ने जवाब दिया मैं येशु है जिसे तुम नुकसान पहुचाना चाहते हो दमिश्क को जाओ वहाँ तुम्हें पता चलेगा तुम्हें क्या करना चाहिए शाउल उठा पर वो अंधा था उसके मित्र तमिश्क में उसे एक घर में लेकर गए शाउल ने वहाँ पर तीन दिन तक इज़्दजार किया उसने कुछ भी न खाया ना पिया इसी दोरान यशू एक दर्शन में हनन्याह दमिश्क में उसके शिश्यों में से एक परप्रकट हुआ यशू ने उसे जाकर शाउल से मिलने और उसके लिए प्रार्थना करने को कहा ताकि वो पुनह देखने लगे पर शाउल तो आपके शिश्यों को गिलतार करना चाहता है हनन्याह ने कापते हुए कहा मैं जानता हूँ यशू ने कहा पर मैं शाउल को संसार भर में मेरे बारे में बताने के लिए प्रयोग करना चाहता हूँ हनन्या शावल के लिए प्रार्थना करने को गया येशु ने मुझे भेजा है उसने कहा ताकि तुम देखने लगो और पवित्र आत्मा से भर सको शावल पुना देख सकता था तब उसका बब्दिस्म हुआ येशु ने शावल को एक ऐसे मनश्य से जो उसके शिश्यों को दुख पहुचाता था एक कलीसिया के अगुवे में बदल दिया जिसने सब को येशु के बारे में बताए इसलिए उसने उसका नाम भी पौलुस बदल दिया